आज मैं आपके साथ पनीर butter masala ki recipe शेयर कर रही हूँ। आज मैं इसको बहुत ही आसान तरीके से बताऊँगी और कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगी जिसके कारण इसकी ग्रेवी बहुत ही मखमली और बहुत ही स्मूथ बनेगी। Hello everyone, welcome back to J kitchen Tadka. तो देर ना करते हुए चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सबसे पहले लिया है प्याज और टमाटर। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है और उसके लिए हमने दो टमाटर लिए हैं। तो प्याज हमेशा जितनी हम लेंगे उसका डबल टमाटर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे एक प्याज ली है तो दो टमाटर लिया है, आप दो प्याज लें तो दो टमाटर ले लें। तो इनको हमें बस इस तरह से रफली चॉप करना है। तो बेसिकली हमको इसको अभी पकाना पड़ेगा ग्रेवी के लिए, इसलिए अभी हम इसको रफली चॉप कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने प्याज को ऐसे ही बड़े बड़े मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इसी तरह से अभी टमाटर को भी हम काट लेंगे। तो देखिए यहाँ पे टमाटर भी हमारे कट के तैयार हो गए हैं। इसी तरह से हम टमाटर और प्याज को कट के करके तैयार करके एक साइड में रख देंगे अभी हम। और इसी तरह से अभी हम यहाँ पर ले लेंगे पनीर। तो पनीर को भी अभी हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने 250 ग्राम पनीर लिया है। तो 250 ग्राम के हम पनीर को इस तरह से क्यूब्स में कट कर लेंगे। आप अपनी मनपसंद के शेप में काट सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इस तरह से क्यूब्स तैयार कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक पैन चढ़ाएँगे। उसके अंदर हमने थोड़ा सा तेल डाला है और उसमें डाल देंगे एक इलायची और एक डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा। दो लौंग डाल दिए मैंने और तीन से चार काली मिर्च डाल दी है और थोड़ा सा जावित्री का टुकड़ा डाल दिया है। तो खड़े मसाले आप अपनी पसंद के डाल सकते हैं और थोड़ा सा यहाँ पर हमने जीरा भी डाल दिया है। और जब मसाले अच्छे से भुन जाएंगे, लो फ्लेम पे हमेशा मसालों को भुनें जिससे इसका फ्लेवर अच्छा आता है। कभी भी इसको हाई फ्लेम पे ना डालें या ज़्यादा गर्म तेल में ना डालें जिसके कारण ये जल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने प्याज डाल दिया जो मैंने चॉप करके रखी थी, उसके साथ आठ से दस लहसुन की कलियाँ हैं और डाला है यहाँ पर अदरक का टुकड़ा एक इंच का कट करके और डाला है सात से आठ काजू डाल दिए हैं। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। जब ये थोड़ी देर के लिए भुन जाएंगे ना, तब इसमें हम जो हमने टमाटर कट करके रखे थे वो हम डाल देंगे। तो इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे चलाते हुए। तो देखिए टमाटर को भी हमने थोड़ा सा भून लिया है। अब हमें क्या करना है, टमाटर को पकाना है और इन सभी चीज़ों को अब हमें अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है। तो इसके लिए हमने यहाँ पर डाल दिया है थोड़ा सा नमक। यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। तो यहाँ पर अभी हमने पूरी सब्ज़ी का नहीं डाला है, थोड़ा सा ही डाला है।
और उसके साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर हमने तीन से चार चम्मच पानी डाल दिया है और इसको ढक दिया है दो मिनट के लिए और दो मिनट के बाद ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, खोल के देखा है तो। अब हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे और जार में डालकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। अब इसको साइड में रख देंगे। अगर आपका थोड़ा मोटा पिसा है तो आप उसको थोड़ा सा छान भी सकते हैं। और उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पैन में लिया है तेल, उसी पैन में लिया हुआ है और उसमें हमने डाल देंगे थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे और उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे पनीर के क्यूब्स जो हमने कट करके रखे हैं। तो पनीर के क्यूब्स हम हमें फ्राई करने हैं तो थोड़ी देर इसमें डाल करके अब हम फ्राई कर लेंगे पनीर को इस तरह से उलट पुलट करके। तो बहुत ज़्यादा इसको हल्के हाथों से करेंगे जिससे पनीर टूटे ना। तो देखिए अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है तो अब हम इसे साइड में रख लेंगे। अब हमने चढ़ाई है कढ़ाई फ्लेम पर और उसमें डाल देंगे दो चम्मच तेल और एक टुकड़ा डाल देंगे बटर का और इसको हम गर्म हो जाने देंगे। जब हमारा बटर पिघल जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे कुछ खड़े गरम मसाले। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आधा चम्मच हमने जीरा डाला है और तीन से चार काली मिर्च के दाने डाले हैं और एक डाल दी है छोटी इलायची और खोल के डाली है, आप भी खोल के डालिए नहीं तो ये छिटकती है। तो इसके बाद हमने जो एक छोटा सा इसका प्याज बारीक कट करके रखा हुआ था, उसको हमने डाल दिया है। तो इसको हमें डालकर अब हमें थोड़ी देर के लिए भुनना है, हल्का गोल्डन हो जाएगा। तो देखिए इसका अच्छा सा कलर आ गया है। तो यहाँ पर हम डाल देंगे जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा हुआ है, उसे हम डाल देंगे। इसको डाल के अब हमें थोड़ी देर के लिए भुनना है। तो देखिए सारा पेस्ट हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं। तो मसाला भुनना ज़रूरी है, थोड़ा सा ही भुनेंगे। वैसे तो ये पका हुआ है, लेकिन थोड़ी देर के लिए और भून लेंगे इसको। तो देखिए यहाँ पर अब हम थोड़ा सा नमक और डाल देते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर सूखे मसाले डालेंगे तो यहाँ पर वन फोर्थ चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच डाला है काश्मीरी चिली पाउडर डाला है और यहाँ पे डाला है एक चम्मच ही धनिया पाउडर। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए हमें मसाले भुनने हैं। तो यहाँ देखिए एक से दो मिनट मैंने मसाले भून लिए हैं और उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने पनीर फ्राई करके रखा है वो हम डाल देंगे। तो देखिए मसाले ज़रूर भून लीजिएगा जिससे अच्छा टेस्ट आएगा और उसमें हमने सभी पनीर को डाल दिया है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसको भी भून लेंगे। और भुनने के बाद देखिए यहाँ पर अब हम डाल रहे हैं एक कप दूध मैंने डाला है यहाँ पर, तो जिससे बहुत ही अच्छा बटरी फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे तीन से चार चम्मच मैंने यहाँ पर मलाई भी डाली है। तो एक कप दूध डालेंगे और तीन से चार चम्मच मलाई डाल देंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाएगा, बहुत ही टेस्ट इसका बढ़ जाएगा, दुगना हो जाएगा। इसलिए आप इस समय ज़रूर डालें और इसको अच्छे से मिला लें, एक मिनट के लिए इसको भी थोड़ा पका लें। तो अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ठीक करने के लिए यहाँ पर अभी हमने डाला है, जो हमने जार रखा था उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके हिला करके हमने डाल दिया है और इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। अब हम इसको ढक देंगे और एक से दो मिनट के लिए ढका रहने देंगे जिससे पनीर भी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए एक से दो मिनट के बाद हटा के देखा है तो पनीर भी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं और बढ़िया सा हमारा butter paneer masala बनके तैयार हो गया है। तो अब इसमें हम कुछ और चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थोड़ी सी मैंने भुनी हुई कसूरी मेथी डाली है और इसको भी हम इसको इस तरह से भुन मैश करके डाल देंगे हाथों से ही मसल के और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे यहाँ पर और हमारी butter paneer masala बनके बिल्कुल तैयार है। बहुत ही tasty बनी है। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको एक कढ़ाई में निकाल लिया है और ये बहुत ही tasty बन के तैयार हुई है। आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। बहुत ही लजीज बन के तैयार होती है। आप इसको किसी की भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए recipe कैसी लगी आप बताइएगा ज़रूर कमेंट में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा मेरे recipe को।